जहाँ दिल्ली सहित देश के कई हिस्सों में भयंकर गर्मी पड़ रही है, वहीं त्रिपुरा इस वक्त भारी बाढ़ से जूझ रहा है। दिल्ली का अधिकतम तापमान 44 डिग्री तक पहुँच गया है। वहीं त्रिपुरा में इतनी बारिश हुई है कि बाढ़ से छह लोगों की मौत की खबर है, जबकि हजारों लोग बेघर हो गए हैं। अगले 24 घंटे में भी भारी वर्षा की चेतावनी दी गई है। टेलीग्राफ की रिपोर्ट के मुताबिक राज्य आपदा प्रबंधन प्राधिकरण के अधिकारी शरद दास ने बताया कि चार हज़ार पाँच सौ उनसठ परिवारों को घर छोड़ना पड़ा। इन परिवारों में सत्रह हज़ार आठ सौ चालीस लोग रहते थे। मानसून से पहले इतने भारी पैमाने पर बारिश की उम्मीद नहीं थी। लोगों के लिए विभिन्न जिलों में कुल इकहत्तर कैंप बनाए गए हैं। हावड़ा नदी और गोमती नदी खतरे के निशान से ऊपर चली गई। वहीं राजधानी अगरतला, पश्चिमी त्रिपुरा, खोवई, गोमती सहित कई जिले जलमग्न हो गए। मार्च से अब तक राज्य में आठ सौ सत्तावन दशमलव सात एम बारिश दर्ज की गई है। हालाँकि राज्य में फ्लैश फ्लड और पानी जमने की समस्या मानसून में आम रही है। मुख्यमंत्री विप्लव देव ने अपने विधानसभा क्षेत्र बनामालीपुर में बाढ़ प्रभावित इलाकों का दौरा भी किया। सीएम ने मृत परिवारों को पाँच लाख रुपए की सहायता देने का ऐलान किया, जबकि जिनके घर तबाह हो गए हैं उन्हें एक लाख रुपए दिए जाएंगे। सीएम ने कहा है कि सरकार बाढ़ से प्रभावित लोगों की हर संभव सहायता करेगी। वहीं एक अधिकारी ने कहा कि केंद्र सरकार ने राज्य सरकार के उस प्रपोजल को स्वीकार कर लिया है जिसमें हावड़ा नदी पर दो डैम बनाने की जरूरत बताई गई थी। इससे बाढ़ पर नियंत्रण किया जा सकेगा। रिपोर्ट के मुताबिक बारह घर पूरी तरह तबाह हो गए, जबकि दो सौ सैंतालीस घरों को आंशिक नुकसान पहुंचा है। रविवार को लैंडस्लाइड से दो लोगों की मौत हो गई थी। पश्चिमी त्रिपुरा जिले के एक अधिकारी ने बताया कि घरों से पानी पूरी तरह वापस नहीं गया, लेकिन कुछ लोग अपने घरों को चले गए। हो सकता है वे रात को वापस कैंप में आ जाए। अक्सर आपके साथ ऐसा होता होगा कि आप किसी वेबसाइट पर शानदार फोटो देखकर होटल, रिजॉर्ट या गाड़ियां बुक कर देते हैं, लेकिन जब आप हकीकत में आपकी बुकिंग से रूबरू होते हैं तो उम्मीदों पर पानी फिर जाता है और आप ठगा महसूस करते हैं। ऐसा ही कुछ हुआ है ट्विटर यूजर जेनी केरशो के साथ। उन्होंने वियतनाम में एक होटल का टेरेस पूल देखकर उसे बुकिंग कॉम से बुक किया। उन्हें उम्मीद थी कि होटल के पूल से बेहद खूबसूरत नज़ारा दिखेगा, लेकिन जब जेनी होटल पहुंची तो उनके होश उड़ गए। दरअसल वेबसाइट पर दिखाई गई तस्वीर कोई पूल नहीं बल्कि हॉट टब था। इसे ऐसे एंगल से खींचकर डाला गया था कि वह किसी रूफ टॉप पूल की तरह दिखाई दे रहा था। जेनी केरशो ने जब अपने ट्विटर पर यह दोनों तस्वीर पोस्ट की तो वो वायरल हो गई। इसे एक लाख अस्सी हजार बार लाइक और चौरासी हजार से ज्यादा रीट्वीट किया गया। लोगों ने बुकिंग कॉम को जमकर ट्रोल किया। आखिरकार वेबसाइट ने जेनी से होटल को लेकर शिकायत दर्ज करने की बात कही, लेकिन उन्होंने ऐसा करने से इनकार कर दिया।